Hi guys, today is thirteenth of November and last vlog में आपने देखा होगा कि मैं INIFD गई थी, वहाँ पे मेरी एक मीटिंग शेड्यूल्ड थी। तो उस मीटिंग में वहाँ की जो ओनर है उनके साथ मेरी बात हुई थी, तो उन्होंने आज के लिए मुझे उनका एक सेशन है फर्नीचर डिज़ाइन के ऊपर, वहाँ पे उन्होंने मुझे एज अ चीफ गेस्ट बुलाया है, प्लस मेरा एक स्पीच भी होगा वहाँ पे। तो I am so nervous, also I am very excited. Let's see कि कैसा होता है, but I am very nervous, very nervous. मैं पहली बार ऐसे किसी स्टेज में जाके बोलूँगी, किसी स्टेज में तो क्या मतलब एज अ चीफ गेस्ट जाके बोलूँगी, स्टेज में तो स्कूल में या कॉलेज में बोलते ही थे, पर ठीक है, अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। Let's see कैसा होता है, क्या होता है। मैंने कुछ प्लान भी किया है, I hope सारी चीज़ें जैसा मैंने प्लान किया है वैसी जाएँ। अभी जा रहे हैं, बारह बजे से सेशन स्टार्ट है और अभी टाइम हो रहा है इलेवन फाइव। इलेवन फिफ्टीन पे मैं यहाँ पे यहाँ से निकलूँगी। Fifteen minutes it will take me to reach there, और उसके बाद फिर बारह बजे से उनका प्रोग्राम स्टार्ट है, तो वहाँ पे देखते हैं कैसा होता है। Although I will add a sneak peek to this vlog and I am very happy and I am feeling blessed. <laughs> Thank you and let's meet, let's go there and see कि कैसा होता है। I give you the feedback. Although वहाँ पे मैम से बात करके काफ़ी अच्छा लगा था, उन्होंने बहुत कंफर्टेबल भी फील करवाया था, बट let's see, थोड़ी नर्वसनेस तो होती है। पहली बार आप एज अ चीफ गेस्ट जा रहे हो, आपको लगता है कि सब लोग आपको जज करेंगे, मतलब ठीक है आप लोगों को जज करने जा रहे हो, लेकिन स्टिल you feel कि लोग आपको देखेंगे तो जज तो करेंगे ही ना कि ठीक है कौन आया है चीफ गेस्ट, क्या है क्या क्या नहीं है। Although they have also, they are also going to talk about my achievements and my projects, and that's one of the great thing, and I'll keep you guys updated. I'm so excited, मैं कुछ समझ नहीं पा रही कि क्या बोलूँ, but let's go there. Hi guys, so it's two in the noon and मैं वहाँ से वापस आ गई हूँ घर पे। बहुत मज़ा आया, बहुत प्यारे स्टूडेंट्स थे, बहुत इंटरेक्टिव स्टूडेंट्स थे एंड I love उन्होंने जितना प्यार और जितना रिस्पेक्ट मुझे दिया, जितना एंगेजिंग वो लोग थे, उससे ही मुझे सेशन देने में भी उनको बहुत मज़ा आया।
बहुत अच्छे स्टूडेंट्स थे, ट्रूली बहुत अच्छे। I was really scared and nervous in the beginning. I thought there is going to be a session and something like that. There was a session definitely, but बहुत अच्छा सेशन रहा। और मेरे को थोड़ी नर्वसनेस थी कि हाँ ठीक है, स्टूडेंट्स, हम भी कॉलेज टाइम में स्टूडेंट रहे हैं, सब लोग स्टूडेंट रहे हैं, तो लोग उतना सीरियसली नहीं लेते, कोई गेस्ट आता है, गेस्ट लेक्चर देता है या कोई चीज़ करता है तो। बट वो लोग बहुत अच्छे थे, बहुत काम एंड कंपोज थे, उन्होंने सारी चीज़ें सुनी, दे वर इंटरैक्टिंग एंड बहुत ज़्यादा मज़ा आया। मतलब इट वॉज लाइक कि एक बार नहीं, मैं बार बार वहाँ जाना चाहूँगी, ये चीज़ें उनको और भी जो मुझे आता है वो एक्सप्लेन करना चाहूँगी। और जो गैप है ना प्रैक्टिकल फील्ड और जो अपने एकेडमिक्स के बीच का, मैं वो ब्रिज करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स को वो चीज़ एकदम से फील्ड में निकलते ही फेस ना करनी पड़े जो हम लोगों ने फेस की है, जिसको ब्रिज करने में हमको टाइम लगा है। I don't want them to face same situation, I want them things to be easier for them. उनके लिए चीज़ें और आसान होनी चाहिए, उनको मज़ा आना चाहिए। So let's see. So also a lot of them were practicing also, like कुछ ना कुछ वो लोग कर रहे हैं, चाहे उनका फैमिली बिजनेस हो या कोई भी चीज़ हो, वो लोग कर रहे हैं काम, कुछ ना कुछ छोटा मोटा काम उनका चल रहा है। तो it was very nice meeting them, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मतलब मैं बहुत बार बोल चुकी ये बात कि मुझे बहुत अच्छा लगा, पर मुझे एक्चुअली में बहुत अच्छा लगा। I enjoyed this and I explored a very new side सच में। एंड हम इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं, नेक्स्ट टाइम फिर से मिलते हैं नई साइड के साथ, नए काम के साथ। पर मुझे बहुत मज़ा आया, I really enjoy enjoyed it really सच में। पर अब मैं बहुत थक गई हूँ and let me have lunch. So until next time, stay tuned and don't forget to like, share and subscribe. Bye bye.